मुत्राश्यमा पत्री होई तो आमडानू चूर्ण मुरा साथे लेवा थी पत्री गड़ी जाय छे। केसरना सेवन थी पेट मां एक्ठो थायेलो गेस दूर थाय छे। दांतनो दुखावो थतो होई त्यारे वजरदंतीना चार-पांच पांडड़ा चाववा थी दुखावो मटी जशे। दूदी छेडीने पगना तळियामा लगाववा थी पगनी बलत्रा ओची थशे। काचो कांदो खावा थी मासिक साफ आवे छे अने दुखावो मटे छ वधू पड़तू नहावानू गरम पाणी त्वचानो भेज सुकवी नाखे छे। नहावाना पाणी मां बे टीपा मद नाखवा थी त्वचा कोमण रहे छे। त्वचा तैली होई तो फेस्पेक मां दूधने बदले दही नाखी शको छो। वधू पड़तू वजन स्त्र माटे कैंसर नू कारण बने छे। कोथमीर ने चावी चावी ने चुस्वा थी गलानों दुखावों मते छे। अजमों अने तल भेगा करीने खूब चावी ने खावा थी वारंवार पेशाब करवा जवामा राहत रहे छे। बे चमचा घौना लोट मां दूध भेलवी च चहरा पर रगडी थंडा पाणी थी चहरो धोवा थी निस्तेज बनेलो चहरो निखरी उठशे। कुमार पाठूनों पाक शरीर मां ठता वायू अने सांधाना दुखावा मां फाइदों करे छे। इस बगुल नू सेवन पेट तो साफ राथे छे। ते उपरांत श्वसन रोग मां उप्योगी छे। गरम पाणी साथे बे लविंग खावा थी हेड की आवती बंद थाई जाए छे। सवारे उठतानी साथे आखो सुझेली होय तो बरफना पाणी मां रू भींजवी ने आखो पर लगाडवा थी सोजा दूर थाई छे।